Hello friends, welcome back to my channel learning hub by DK. मेरा नाम है Deepak कहार। आज का हमारा टॉपिक है Purchase Ledger Tally में कैसे क्रिएट करते हैं विद GST विदाउट इन्वेंट्री। जब हमें गुड्स परचेज करना होता है Tally में, जब हम इन्वेंट्री मेंटेन नहीं कर रहे होते हैं और हमें विदाउट इन्वेंट्री मेंटेन करना होता है, जिसमें हमें GST का क्लासिफिकेशन डिटेल्स भी एंटर करनी होती है। आज मैं आपको आगे बताने वाला हूँ ये कैसे करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर जरूर क्लिक करें ताकि हमारा आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके, जिससे हम आपके लिए और बेहतर वीडियो बना सकें। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें, हम इससे आपके लिए और बेहतर बेहतर वीडियो बना सकें। तो आइए फ्रेंड्स, टाइम को वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, हम Tally में दो तरह से अकाउंटिंग मेंटेन कर सकते हैं। अकाउंटिंग करने के लिए दो तरीके होते हैं। जैसे हम यदि स्टॉक मेंटेन कर रहे हैं तो accounts with inventory option select करते हैं, और यदि हम स्टॉक मेंटेन नहीं कर रहे हैं तो हम अकाउंट्स ओनली ऑप्शन को सिलेक्ट करके विदाउट इन्वेंट्री किए हुए अकाउंट्स ऑन को मेंटेन प्रॉपर तरीके से कर सकते हैं। मैं आगे आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि Tally में purchase ledger, GST ledger, input output कैसे क्रिएट करना है, ये सारे मैं आपको बताने वाला हूँ। हम अकाउंट्स ओनली ऑप्शन को सिलेक्ट करके अकाउंटिंग करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर अभी इस वीडियो में purchase ledger creation with GST without inventory creation सीखेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर हम जो लेजर क्रिएट करेंगे उसमें GST का क्लासिफिकेशन एंटर करेंगे और विदाउट इन्वेंट्री मेंटेन किए हुए Purchase Ledger क्रिएट करेंगे। यदि हम चार से पाँच प्रकार के टैक्स रेट का गुड्स सेल कर रहे हैं तो हमें यहाँ पर अलग-अलग टैक्स रेट के लेजर क्रिएट करने होंगे, जो कि मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आइए फ्रेंड्स, लेजर क्रिएट करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर अकाउंटिंग इन्फो में जाकर लेज़र को सिलेक्ट करके एंटर की प्रेस करते हैं तो हमारे सामने लेज़र क्रिएशन की विंडो ओपन हो जाती है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हमारे सामने लेज़र क्रिएशन की विंडो ओपन हो चुकी है। अब हम यहाँ पर सबसे पहले लोकल परचेज का पाँच परसेंट का टैक्स रेट लेंगे। उसके लिए हम यहाँ पर लेज़र क्रिएट करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर local purchase at the rate five percent ledger name के सामने यहाँ पर लेज़र का नाम लिखेंगे। उसके बाद हम यहाँ अंडर में परचेज सेलेक्ट करने के बाद इन्वेंट्री वैल्यू अफेक्टेड को नो रखते हैं क्योंकि हम यहाँ विदाउट इन्वेंट्री सीख रहे हैं। उसके बाद हम यहाँ पर ऑल्ट एल प्रेस करते हैं तो हमारे सामने टैक्स रेट हिस्ट्री की विंडो ओपन हो जाती है, जिसमें हम एप्लीकेबल फ्रॉम एक चार दो हज़ार इक्कीस से रखते हैं और डिस्क्रिप्शन में हम यहाँ पर जो भी हमारा गुड्स आइटम हम यहाँ पर सेल कर रहे हैं उसका डिस्क्रिप्शन में हम यहाँ पर नेम एंटर करते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैंने यहाँ पर मोबाइल एंटर किया हुआ है और एच एस एन कोड में हम यहाँ पर triple one four time one enter कर रहे हैं। ये कोई एच एस एन कोड नहीं है, ये मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पर ट्रिपल वन एंटर किया हुआ है। उसके बाद हम यहाँ पर नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन में परचेज टैक्सेबल सेलेक्ट करते हैं। परचेज टैक्सेबल हम यहाँ पर इसलिए सेलेक्ट करते हैं क्योंकि हम यहाँ पर लोकल परचेज कर रहे हैं। उसके बाद हम यहाँ पर सेट अल्टर टैक्स डिटेल पर यस करते हैं तो हमारे सामने GST टैक्स रेट डिटेल्स की विंडो ओपन हो जाती है, जिसमें हम यहाँ पर जो हमारा पाँच परसेंट का हम लेज़र क्रिएट कर रहे हैं, हम यहाँ पर पाँच एंटर करते हैं। जैसे ही हम पाँच एंटर करते हैं तो हमारे सामने सेंट्रल और स्टेट टैक्स के सामने two point five, two point five लिख कर आ जाता है। बाय डिफ़ॉल्ट ये हमारे सामने शो होता है। उसके बाद हम यहाँ पर अगेन टैक्स रेट हिस्ट्री पर की विंडो पर आ जाते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर एंटर की प्रेस करते हुए आगे बढ़ते हैं तो हमारे सामने लेज़र क्रिएशन की विंडो ओपन हो जाती है। उसके बाद हम टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर एंटर की प्रेस करके लेज़र को सेव करा देते हैं। इस तरह से हमारा परचेज का GST वाला अकाउंट क्रिएट हो जाता है।